हलो मैं हूँ एका यादव और आप देख रहे हैं बोल्ड स्काई नारियल तेल हो नारियल पानी हो या फिर नारियल का फल यह हर रूप में सेहत के लिए वर्दान है अपने बाकी स्वरूपों की तरह सुखा नारियल भी काफी फाइदी मंद होता है विशीश करके गरववती महिलाओं के लिए तो चलिए आज जानते हैं सुखे नारियल के फाइदों के बारे में दिमाग के लिए सुखा नारियल काफी अच्छा होता है हर दिन सुखे नारियल में बादाम और मिश्री मिलाकर खाने से आपकी यादाश्ट बढ़ती है बच्चों को सुखा नारियल जरूर खिलाना चाहिए इससे उनका दिमागी विकास होता है पान खाने से अगर किसी की जीब कट जाए तो सुखे नारियल में मिश्री मिला कर चबाने से लाब होता है मोटापा को कम करने में भी मददगार होता है सुखा नारियल इसमें वसा और कॉलेस्ट्रॉल नहीं होता इसलिए इसके सेवन से आसानी से वजन घटाया जा सकता है अगर आपके सिर में दर्ध हो रहा हो तो सुखे नारियल और बादाम को बारिक पीस कर सर पर लगाएं इससे सिर दर्ध में राहत मिलेगी यही नहीं अगर पेट में कीडे की समस्या हो तो सुबाह नाष्टे में एक चमज शुखा नारियल का पाउडर खाएं इससे पेट के कीडे जल्दी मर जाते हैं अगर आप नींद ना आने से परिशान हैं तो सुखे नारियल का सेवन रात के खाने के बाद करें इससे नींद अच्छी आएगी पिंपल्स की समस्या को भी दूर करता है सूखा नारियल सूखे नारियल के पाउडर में निम्बू का रस और ग्लीसरिन मिला कर इसका लेप चहरे पर लगाए इससे पिंपल्स खतम हो जाएंगे गर्भवती महिलाओं के लिए तो वरदान है सूखा नारियल गर्भवस्था के दौरान अक्सर महिलाओं को पैर में सूजन, खून की कमी और एसीडिटी जैसी परिशानियों से दोचार होना पड़ता है ऐसे में सूखे नारियल का सेवन इन सारी परिशानियों से आराम दिलाता है साथ ही अगर गर्भवस्था के दौरान महिलाओं सूखे नारियल का सेवन करती हैं तो इसते डिलीवरी के बाद बच्चे के लिए अच्छा दूध मिलता है इस्ते मा के दूध में पौश्टिक्ता की वृद्धी होती है जो बच्चे के स्वास्त के लिए काफी फायदे मंध होता है तो ये थे सूखे नारियल के फायदे जिनके बारे में शायद ही आपको पहले पता हो उमीद है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी ऐसे ही जानकारी और फायदों के लिए देखते रहे बोल्ड स्काई और हमें लाइक और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए